नमस्कार विद्याति मित्रांडो वीजन गवर्मेंट जाब यह अपले एजुकेशन चानल वरत्य आपले बुना एदू सागधा है आज से आपले डेली सेशन दोन है अपने चा मदे चार क्वेश्चन साल गरना रहे डायरेक्शन सेंस वर्ती बेस तास्तिल अपलेला MPC मदे आशा प्रकार्चे क्वेश्चन सर्राज बगाले मिठतत अनि फार इंपोर्टन क्वेश्चन साथ सगडे तब पहला क्वेश्चन हाए Y is in the east of X which is in the north of Z if P is in the south of Z then in which direction of Y is P तो रहे जा माराटी मदे आपन translation अवेलेबल है तुम्ही सगगे चा सगगे question solve कर रहे चाथ question number one हो था question number two हापन तो में विवस्थित solve कर रहे चाह है if south east become north north east become west and so on what will be west what will be west become असा वीचाल है question मदे हापन थोड़ा मजेशिर question है tricky question है तुम्हाला जमल हा थोड़े सा एक वेदया लागल और जमल कोईशिन question number three a man walk five kilometer towards south and then turn to the right after walking three kilometer he turn to the left and walk five kilometer now in which direction is he from the starting place हापन महत्वाचा प्रश्न है तुम्हाला किस solve कर रहे ला अन्या आशा प्रगाचा प्रश्न तुम्हाला MPC में ते बागाल बेटता था question number four Rasik walk 20 meter towards north then he turn right and walk 30 meter then he turn right and walk 35 meter then he turn left and walk 15 meter finally he turn left and walk 15 meter in which direction and how many meters is he from starting position तुम्हाचा प्रश्न है तुम्हाचा चागे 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 चारी questions चांसर नक्की साल कर रहे चाहे आनि comment box मादे पन देचेद तेचा मुल आपन आशेज daily session conduct करूयात उद्यसुदा आनि continue आपन session ठीवेत दर्रोज तेचा तुम्हाला नक्की स्प्राक्टिस होईल याचा सागाचा अंसर तुम्ही comment box मेदे नक्की mention करा तेचा नुसार आमाला कल कि आपन काय काय इंप्रूमेंट करा लपाईज़े कि मां काय लेवल चे questions करा लपाईज़े तर भेटु या पूर्चा लेक्चर मदे तो परेंद जय हिन जय महाराष्ट्र धन्यवाद मेराष्ट्र